नमस्ते Friends, Swagat karti hu main aap logo Ka mere channel par. तो सभी को शुभ दीपावली, क्योंकि आज है दीपावली का दिन और यहाँ मैं झाड़ू लगा रही हूँ सुबह के टाइम में। तो सबसे पहले मैं अपने घर की cleaninh कर लूँगी। तो झाड़ू लगाने के बाद मैं पोछा लगा लूँगी, क्योंकि मैंने सबसे पहले जो सुबह की एक झाड़ू होती है हल्की सी, वो मैंने लगा ली थी। और अब मैं अच्छे से झाड़ू लगा रही थी, क्योंकि सुबह सुबह पूरा घर झाड़ू लगाने का बहुत ज़्यादा इच्छा नहीं होता है, तो हल्का झाड़ू लगा के छोड़ देती हूँ। और बस उसके बाद किचन की cleaninh करने के बाद मैं झाड़ू लगाई और यहाँ मैं पोछा लगा रही हूँ। तो झाड़ू पोछा हो जाएगा, उसके बाद मैं सुबह का जो नाश्ता है वो बनाऊँगी बेटे के लिए, क्योंकि मेरा और हस्बैंड का जो शाम तक का फास्ट है, हम लोग फास्ट रखेंगे। बस फल, दूध, चाय वगैरह ले सकते हैं, क्योंकि पूजा के बाद ही हम लोग फिर अनाज खाएंगे या खाना खाएंगे। तो यहाँ पे ये देखिए, बहुत सारे काम करने के बाद मैं यहाँ पे ये जो चूना होता है उससे मैं थोड़ा भिगो के रख ले रही हूँ, क्योंकि मैं इसी की रंगोली बनाऊँगी। और अब इसके बाद मैंने अपने बेटे को खाना खिला दिया दोपहर का, और यहाँ मैं थोड़ा सा फ्रूट्स खा रही हूँ और मैंने अपने हस्बैंड को भी फ्रूट्स कट करके दे दिए हैं। और यहाँ एक चादर रखा हुआ है जो मैं इसे इस बेड पे लगाऊंगी, और दूसरे रूम के बेड पे चादर मैंने लगा दिया है, डाल दिया है। इस तरह से कई काम हो जाते हैं दीपावली में। दीपावली में तो काम ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता है, पूरा दिन भी कम पड़ जाता है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे ये आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ कि किस तरह से मैं water candle बनाती हूँ, यानी पानी वाला जो कैंडल होता है किस तरह से मैं ग्लास में डालकर या किसी भी शीशे के बर्तन में डालकर बनाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने तीन लिया है, इस दो ग्लास लिया और एक बाउल लिया है। तीनों में मैंने पानी डाल लिया है, सिंपल पानी डाल देना है नॉर्मल। और आप इस पानी को किसी भी तरह से पहले डेकोरेट कर ले, कलर से, कुछ ग्लिटर से, बॉल से, या कुछ जो ग्लिटरी बॉल्स आते हैं उससे आप पहले पानी को इस तरह से डेकोरेट कर लें। उसके बाद क्या करना है, जो मिठाई के डब्बे आते हैं उससे पहले मैं आपको यहाँ दिखा रही हूँ कि इसमें मैंने यहाँ पे तेल डाल दिया, क्योंकि जो ऊपर का लेयर कोई भी आप तेल डाल सकते हैं, जो खाने का तेल होता है वो कोई भी डाल सकते हैं, रिफाइंड या सरसों कोई भी। बस ये जलता किस तरह से है, बस ऊपर में जो तेल का लेयर होता है वो जलता है और नीचे पानी रहता है कलरफुल और डेकोरेटेड, तो उससे बहुत खूबसूरत लगता है ये water candle. उसके बाद आपको ने देखा कि मैंने ये प्लास्टिक का एक गोल शेप का काट लिया, उसमें रुई बत्ती या कोई भी कपड़े की कॉटन की बत्ती बनाकर उसके बीच में थोड़ा होल करके इसमें लगा दें, इस तरह से रख दें और इसे जलाएं। ये बहुत ही खूबसूरत लगता है और लगेगा कि बहुत बहुत ही महंगा आपने ख़रीद के लेके आया है। तो इस तरह से आप इसे बनाएं और दीपावली में अपने घर को सजाएं। उसके बाद यहाँ पे करीब।
चार बज गए हैं और मैं यहाँ रात के खाने की तैयारी कर रही हूँ। यहाँ मैं मटर पनीर बना रही हूँ और मसाला फ्राई कर रही हूँ। पनीर मैंने फ्राई कर लिया है, सफल मटर रखा है और इधर दो कटोरे में बेसन रखा है, कुछ मसाले, लहसुन डालकर और यहाँ मिक्सी के कटोरे में जो यहाँ ग्रेवी पड़ेगी, इसके लिए मैंने कुछ ग्रेवी बना के रखा है। तो ये रेसिपी मैं कभी और शेयर करूँगी मटर पनीर की। तो यहाँ पे पकौड़े के लिए भी मैंने तैयारी किया है। उसके बाद यहाँ सब्ज़ी बनाने के बाद मैं यहाँ आ गई रंगोली बनाने के लिए outdoor area में। ये चूना जो मैंने पानी में भिगोया था उसी से मैं ये रंगोली बना रही हूँ और ये एक चूने की रंगोली बनाऊँगी और उसमें कुछ थोड़ा बहुत कलर भी ऐड करूँगी। साथ ही साथ और चूने की रंगोली बन गई और साथ ही साथ मैंने थोड़े से बगल में outdoor area में ही एक ये जो रंगोली आती है कलरफुल, उससे मैंने एक ये छोटी सी रंगोली बनाई है। तो इस तरह से मैंने बहुत सी सिंपल रंगोली बनाई है। उस सभी कुछ करते करते शाम के हो गए साढ़े पाँच।
तो अभी शाम का समय हो गया है। यहाँ देखिए, ये मैं दिया लगा रही हूँ और इसे सभी दरवाजे के पास में रखूँगी और उधर मैंने पूजा की तैयारी कर ली है, वो सब मैंने सारी पूजा की तैयारी कर ली है। और मैं आपको आगे पूरे घर के डेकोरेशन की वीडियो आपको एक अलग वीडियो में शेयर करूँगी।
तो सभी जगह मैंने दियों को लगा दिया है, सभी दरवाजे के पास और तुलसी माता के पास भी दिया जला दिया है और पास में ही शंकर भगवान का मंदिर है, वहाँ भी मैंने जाकर पांच दिया जला दिया है। और उसके बाद यहाँ साढ़े छः बजे मैंने पूजा स्टार्ट कर दिया था और यहाँ मैंने भगवान जी को, नए भगवान जी जो मैंने मूर्ति मूर्तियाँ लाई हैं वो और साथ में जो पहले के भगवान जी गणेश लक्ष्मी जी को वो उनको भी एक साथ विराजमान किया और एक अलग से एक जगह पे वहीं पर बगल में काली माता, जो आज के दिन काली माता की भी पूजा होती है तो उनकी भी जो फ़ोटो होती है वो लगाकर मैं पूजा कर रही हूँ। तो सभी को नए वस्त्र, नए आसन में मैंने बिछा दिया है और सभी के सामने इस तरह से पान पत्ते लगाकर मैं उस पर भोग लगाऊंगी। तो यहाँ पे गणेश जी का प्रिय भोग लड्डू वो मैंने रख दिया और लड्डू को इस तरह से मैंने एक चांदी के बर्तन में रखा है। ये तीन चांदी के बर्तन है, मैं वो हर साल गणेश लक्ष्मी जी की पूजा में इस्तेमाल करती हूँ। तो यहाँ पे कलश की पूजा की हम लोगों ने एक दिया, बड़ा दिया जला दिया जिस जो रात भर जलेगा। और यहाँ पर सभी भगवान को चंदन, सिंदूर, टीका, फूल, अक्षत, दिया, बत्ती करके यहाँ पे हम लोगों ने सभी भगवान की चालीसा पढ़े, आरती की सभी भगवान की। और और साथ ही साथ हम लोगों ने छोटे से धूपदानी में गणेश जी और लक्ष्मी जी के नाम की हवन की। से हमारी पूजा हो गई गणेश लक्ष्मी जी की अच्छे से। और पूजा हो जाने के बाद हम लोगों ने प्रसाद लिया। और यहाँ पे हम मैंने पकौड़े की तैयारी करके रखी थी और आज के दिन हमारे घर में पकौड़े बनते हैं खाने में।
तो हम लोगों ने इसे नाश्ते में ही खाया क्योंकि अभी बज रहा था साढ़े सात और अभी थोड़ा हम लोग लेट से खाना खाएंगे क्योंकि जो खाने में कुछ बचा हुआ है बनाने को वो भी मैं बना लूँगी और साथ में थोड़े पिक क्लिक कर लेंगे हम लोग। और यहाँ हस्बैंड को मिला है उनके ऑफिस की तरफ से ये एक चांदी का सिक्का जो मुझे दिखा रहे हैं कि ये मिला है और बहुत ही सुंदर सा है। गिफ्ट तो गिफ्ट होता है, वो छोटा हो या बड़ा, लेकिन ये चांदी का सिक्का बहुत ही अच्छा लग रहा है और इसका जो बॉक्स है वो बहुत अच्छा लग रहा है। कुछ इस तरह से मैंने अपने outdoor area को सजाया है। यहाँ पे जो शू रैक है उसके ऊपर कुछ प्लांट्स रखे हैं और उसमें कुछ लाइटिंग कर दिए हैं। और इस तरह से मैंने कुछ डीआईवाई के द्वारा भी अपने घर को और outdoor area को सजाया है। गेट को मैंने कुछ लाइट्स के साथ कुछ लटकन, तोरण और गेंदा का जो फूल होता है उसके साथ सजाया है। और यहाँ पे एक sticker लगाया है साइड में और नीचे के एरिया में मैंने रंगोली बनाई है और बीच में जो एक कलरफुल रंगोली जो sticker मिलता है वो उस जगह पे मैं हर साल लगाती हूँ और जब वो गंदा हो जाता है एक साल में तो ठीक उसी के ऊपर मैं एक नया sticker लगा देती हूँ। और दरवाजे के राइट हैंड साइड में मैंने एक wall hanging my sweet home का लगाया है। ये मैंने लिया है फ्लिपकार्ट से और sticker भी मैं, मैंने फ्लिपकार्ट से लिया है। तो इन दोनों चीज़ का लिंक जो है मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वहाँ से देखकर चेक कर सकते हैं या फिर आपको इच्छा हुई तो ले भी सकते हैं। ये sticker भी बहुत अच्छा है और जो ये वॉल हैंगिंग है वो भी देखने में बहुत ही खूबसूरत है, तो आप इन दोनों को परचेस कर सकते हैं।
Dipawali decoration का नेक्स्ट पार्ट मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगी, क्योंकि अगर इस वीडियो में ही डाल दूंगी तो ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल बटन नज़र आएगा, उसे हिट ज़रूर करें ताकि मेरे फ्यूचर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिलते रहें। तब तक के लिए बाय बाय।